शॉर्टकट शॉर्टकट शॉर्टकट, आखिर कैसे नहीं पसंद है शॉर्टकट? आपको भी पसंद है और मुझे भी पसंद है, चाहे रियल लाइफ हो या फिर computer लाइफ, शॉर्टकट यूज़ करना हम सबको ही पसंद है। आज के वीडियो में हम लोग computer लाइफ के शॉर्टकट्स की बात करने वाले हैं। कंट्रोल के साथ, कंट्रोल जो की होती है उसके साथ हम जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए टू जेड, एक एक अल्फ़ाबेट को कंट्रोल की के साथ दबाएंगे तो क्या अजूबा हो जाएगा हमारा, वो आज के वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। Control plus A to Z shortcut keys के बारे में आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, अगर आप चैनल पे नए हैं तो don't forget to give a thumbs up, और अगर आप ऐसे computer से रिलेटेड और वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, इससे ही मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियोज़ अच्छे लग रहे हैं। चलिए बिना किसी देरी स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रही पहली शॉर्टकट की आप सबकी मोबाइल या फिर computer स्क्रीन पर। तो Ctrl+A यानी कि कंट्रोल के साथ अगर हम ए की को प्रेस करते हैं, ए अल्फ़ाबेट को, तो हमारा क्या अजूबा होता है। हमारी स्क्रीन पे जो टेक्स्ट होता है, टेक्स्ट यानी कि जो लिखावट हमने लिखी हुई है या फिर कोई अदर ऑब्जेक्ट, पिक्चर हो या फिर कुछ भी हो, वो सब पूरा का पूरा सिलेक्ट हो जाता है। अब उसको सिलेक्ट करने के बाद आप उसे कॉपी कर सकते हैं, उसे पेस्ट कर सकते हैं या कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन बस आपको अगर पूरा सिलेक्ट करना है, जो आपकी स्क्रीन पर जो आपका मटेरियल है उसे आपको पूरा सिलेक्ट करना है, तो आप क्या करेंगे, Ctrl+A को दबा देंगे। नेक्स्ट आता है हमारा bold highlighted text, control plus B. Control plus B करेंगे तो हमारा जो हमारा हमने जो टेक्स्ट सिलेक्ट किया है वो क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा। या फिर अगर आपको आने वाला जो आप टेक्स्ट लिखने वाले हैं उसे अगर आपको बोल्ड करना है तो आप क्या करिए, कंट्रोल प्लस पी दबा बी दबा दीजिए, उसके बाद अपना जो टेक्स्ट है वो लिख दीजिए, फिर कंट्रोल प्लस बी दबाकर वापस उसे क्लोज कर दीजिए, तो वो जो आपने लिखा है कंट्रोल प्लस बी दबाकर वो टेक्स्ट जो हो जाएगा वो बोल्ड हो जाएगा। यानी कि ये जो कंट्रोल प्लस बी आपको बोल्ड बोल्ड दिख रहा है ना, ऐसा ही वो टेक्स्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कंट्रोल प्लस बी यूज़ होता है बोल्ड के लिए, B for bold and B से बोल्ड यूज़ होता है। नेक्स्ट आते हैं हम Ctrl+C पे। सी का मतलब क्या होता है, I think सब लोगों को पता है। Ctrl+C को दबाने से हमारा जो सिलेक्टेड टेक्स्ट होता है वो कॉपी हो जाता है। टेक्स्ट या फिर कोई अनदर ऑब्जेक्ट, पिक्चर विक्चर, इमेज विमेज, ये सब आप कॉपी कर सकते हैं उसे। वैसे कॉपी करना बुरी बात है, लेकिन हाँ, एम एस वर्ड या फिर किसी भी चीज़ में अगर आपको वो टेक्स्ट को या कोई ऑब्जेक्ट को कॉपी करना है तो आप क्या करिए, उसे सिलेक्ट कीजिए और कंट्रोल प्लस सी पे दबा दीजिए, तो वो क्या हो जाएगा, कॉपी हो जाएगा। फिर आप कहीं और जाके उसे पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, Control plus D, इसके बारे में किसी को नहीं पता होगा। कंट्रोल प्लस डी यूज़ होता है हमारा जो book mark and open page और open font window in M S Word. हमें बुक मार्क करना हो अगर किसी वेब पेज को, वेब पेज का क्या मतलब होता है, मतलब कोई वेबसाइट वगैरह को अगर हमें बुक मार्क करना है तो हम कंट्रोल प्लस डी दबाएंगे और फिर आपको ये जो छोटा सा यहाँ पे दिख रहा है ना, ये बुक मार्क एडेड, ये खुल जाएगा। जिस नाम से आपको बुक मार्क करना है और जिस फोल्डर में बुक मार्क करना है आप यहाँ पे डाल सकते हैं और डन कर दीजिए, तो ये बुक मार्क हो जाएगा। ठीक, तो कंट्रोल प्लस डी यूज़ होता है बुक मार्क करने के लिए किसी वेब पेज को या फिर किसी ओपन विंडो को एम एस वर्ड में। Control plus E centre text, किसी को भी नहीं समझ में आया होगा कि सेंटर टेक्स्ट क्या लिखा हुआ है। टेक्स्ट को अगर हमें सेंटर में लाना है तो फिर हम कंट्रोल प्लस ई को दबाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या नोटपैड या फिर हम जो टाइपिंग वाले सॉफ्टवेयर्स होते हैं उनके अगर हमें कोई टेक्स्ट को सेंटर में लाना है तो हम क्या करेंगे, उसको हम क्या कर देंगे, सेलेक्ट कर देंगे, उसके बाद कंट्रोल प्लस ई पे दबा देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, हमारा जो टेक्स्ट है वो सेंटर में आ जाएगा। Control plus F, it is a very important shortcut key. Open find window, यानी कि अगर हमें कोई चीज़ फाइंड करनी है, कभी-कभी क्या होता है हम जैसे बहुत लंबे लंबे लिखते हैं ना माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, बहुत लंबे लंबे डॉक्यूमेंट्स लिखते हैं, अब हम हमें याद आता है बाद में, ओ हमें उस शब्द की जगह तो ये वाला शब्द लिखना था, लेकिन हमने हमने कौन से पेज में वो शब्द लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के, वो हमें नहीं पता होता। तो हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस एफ दबा देंगे, उससे क्या होगा, एक फाइंड विंडो खुल जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फाइंड एंड रिप्लेस नाम की एक विंडो खुल चुकी है। अब हमें क्या करना होगा, फाइंड what लिखा हुआ है, अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, जो हमें फाइंड करना है वो हम यहाँ पे लिख देंगे कि हमें क्या फाइंड करना है, और अगर हमें उसे रिप्लेस करना है किसी चीज़ से तो हम रिप्लेस विथ कर देंगे, तो जहाँ जहाँ वो वर्ड लिखा होगा वो रिप्लेस हो जाएगा जो आप वर्ड देंगे उससे। ठीक है, तो ये काम होता है हमारा कंट्रोल प्लस एफ का और फाइंड विंडो का। ठीक है, अब हम चलते हैं control plus F G. Okay, control control plus G, इसका काम तो नहीं पता होगा। कंट्रोल प्लस जी क्या करता है, हमारा जो ब्राउज़र खोल, तो ब्राउज़र अगर हमने खोला हुआ है तो उसमें अगर हम कंट्रोल प्लस जी दबाएंगे तो वो फाइंड का जो टैब है वो खुल जाएगा। और अगर हम कोई वर्ड प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं like notepad, M S Word या फिर ऐसा कुछ वर्ड प्रोसेसर, उसमें क्या होगा, अगर हम कंट्रोल प्लस जी दबाएंगे तो गो टू टैब जो है, मतलब फाइंड विंडो तो खुलेगी, बस उसमें गो टू टैब होगा। अब ये कैसे हुआ, देखिए इस इमेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या खुला हुआ है, फाइंड एंड रिप्लेस नाम का एक टैब खुला हुआ है। अब इसमें भी तीन टैब हैं अंदर।
एक फाइंड नाम का, एक रिप्लेस नाम का, एक गो टू नाम का। अगर हम कंट्रोल प्लस एफ दबाएंगे तो फिर वो फाइंड टैब वाला जो है ये वाला खुल जाएगा। लेकिन अगर हम कंट्रोल प्लस जी दबाते हैं तो ये गो टू वाला खुलेगा। और ये गो टू का क्या काम है, आपको किसी पेज पे अगर डायरेक्ट जाना है तो आप इस गो टू टैब को खोल के जो आप जिस पेज नंबर पे आपको जाना है वो पेज नंबर डाल दीजिए और आप तुरंत ही शॉर्टकट से वहाँ पे पहुँच जाएंगे। शॉर्टकट रास्ता है मतलब आपके पेज नंबर को खोलने का हमारा गो टू, ठीक है। कंट्रोल प्लस अगर आप एच दबाते हैं तो रिप्लेस टैब ओपन होगा। तीन होते हैं, फाइंड के लिए क्या है control plus F, go to के लिए क्या है कंट्रोल प्लस जी। तो भैया रिप्लेस क्यों, क्यों अकेला छोड़ दिया, रिप्लेस के लिए होता है कंट्रोल प्लस एच, डायरेक्ट आपका रिप्लेस वाला टैब खुल जाएगा। अरे कंट्रोल प्लस आई, ये तो हमें सबको ही पता है कि कंट्रोल प्लस आई से क्या होता है, कोई भी टेक्स्ट जो होता है वो इटैलिक हो जाता है। इटैलिक का क्या मतलब, थोड़ा टेढ़ा हो जाता है। तो हमारा जो टेक्स्ट होता है ना कंट्रोल प्लस आई में वो इटैलिक हो जाता है। अरे रुको रुको, मैं करके दिखाती हूँ कंट्रोल प्लस आई दबाने पे क्या होता है। वन टू थ्री, हाँ जैसे ये इटैलिक इटैलिक हो गया ना, मतलब थोड़ा टेढ़ा हो गया, टिल्ट हो गया, इसे ही हम कहते हैं इटैलिक होना। तो कंट्रोल प्लस आई दबाते हैं ना तो ये जो आपका सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो इटैलिक हो जाता है। मैंने अब आता है कंट्रोल प्लस जे। जे का तो हम यूज़ करते ही नहीं है, बेचारा बेचारा जे कहीं और कोने में ही पड़ा रहता है, लेकिन आज हमको याद करना है। जे कंट्रोल प्लस जे अगर हम दबाते हैं तो हम अगर ब्राउज़र में बैठे हुए हैं, मतलब ब्राउज़र में अगर हम हैं और हमने कंट्रोल प्लस जे दबाया तो फिर हमारा जो डाउनलोड्स हमने किए हैं ना वो सारे डाउनलोड्स खुल जाएंगे। जैसे आपको ये इमेज में दिख रहा है, मैंने एक ब्राउज़र पे कंट्रोल प्लस जे दबाया तो ये जो डाउनलोड हमने किए थे वो डाउनलोड सारे खुल गए, ठीक है। और अगर हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हैं और हमने कंट्रोल प्लस जे दबाया तो, तो हमारा जो हमने टेक्स्ट सिलेक्ट किया है और हमने कंट्रोल प्लस जे दबाया है वो टेक्स्ट क्या हो जाएगा, जस्टिफाई अलाइनमेंट में हो जाएगा। अब हम चलते हैं कंट्रोल प्लस के पे, create a hyperlink for the highlighted text in Microsoft Word and many HTML editor. ये जो है वो हमें हाइपर लिंक बनाने के लिए यूज़ करता है, यानी कि अगर हमें हाइपर लिंक बनानी, हाइपर लिंक का क्या मतलब होता है, अब वो ऐसे आते हैं ना, हम किसी वेब पेज पे जाते हैं तो नीचे लिखा हुआ आता है click here for more information, तो हम उस पर क्लिक करते हैं तो एक नया वेब पेज खुल जाता है। तो वो क्या होता है, वो हाइपर लिंक ही तो होता है हमें। जैसे यहाँ पे आप देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, यहाँ पे आप देखिए तो ये माइक्रोसॉफ्ट जो मैंने टेक्स्ट है वो सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब इसे सिलेक्ट करने के बाद मैंने किस पे दबाया, कंट्रोल प्लस के पे दबाया, और मैंने कंट्रोल प्लस के पे दबाया तो हमारा इस तरीके का इंसर्ट हाइपर लिंक खुल गया है। अब यहाँ पे हम जो भी लिंक डालेंगे, चाहे वो कोई चाहे वो कोई इमेज की लिंक हो, चाहे वो कोई वेब पेज की लिंक हो, किसी की भी हम लिंक डालेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को दबाने पे हमारा वो लिंक खुल जाएगी, ठीक है। Control plus L, control plus L use होता है किसी भी ब्राउज़र में एड्रेस बार को सिलेक्ट करने के लिए और किसी भी वर्ड प्रोसेसर जैसे कि नोटपैड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हमारे टेक्स्ट को लेफ़्ट अलाइन करने के लिए हमें सिलेक्ट करना है बस टेक्स्ट को टेक्स्ट को और उसके बाद हम कंट्रोल प्लस एल दबा देना है। उसके बाद क्या हो जाएगा, वो जो हमारा टेक्स्ट है वो लेफ़्ट में अलाइन हो जाएगा, यानी कि लेफ़्ट में आ जाएगा, ठीक है।
Control plus M, control plus M का तो किसी को नहीं पता होगा। कंट्रोल प्लस एम यूज़ होता है हमारे जो सिलेक्टेड टेक्स्ट है उन्हें इंडेंट करने के लिए। अब ये इंडेंट क्या होता है? इंडेंट का मतलब जैसे मेरे को आपको एग्जांपल से बताना पड़ेगा। देखिए मैंने यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट लिया हुआ है इस वर्ड का, जिसमें मैंने लिखा हुआ है लाइक लाइक एंड सब्सक्राइब। अब मैं क्या करूँगी, सब्सक्राइब के जो एक्सक्लेमेशन मार्क्स हैं उनके सबसे एंड में जाऊँगी और कंट्रोल प्लस एम दबा दूँगी। ये दबा दी मैंने कंट्रोल प्लस एम और ये देख सकते हैं आप कि क्या हो गया है, सब्सक्राइब राइट से थोड़ा सा शिफ्ट हो गया है। जैसे जैसे कंट्रोल प्लस एम आप दबाते जाएंगे उतना उतना डिस्टेंस वो राइट से लेता जाएगा, ठीक है।
Control plus N, control plus N use होता है न्यू पेज बनाने के लिए। जैसे हम किसी एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं, अब वो पेज हमारा ख़राब हो गया, अब हमें क्या करना है, न्यू पेज बनाना है, हमें एक खाली सा पेज चाहिए वापस से। तो अब हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एन पे दबाएंगे। अब कंट्रोल प्लस एम पे दबा एन पे दबाने के बाद हमारे पास एकदम खाली पेज, एकदम न्यू पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो कंट्रोल प्लस एन का मतलब होता है न्यू पेज ओपन करना। देखिए न्यू का एन और कंट्रोल प्लस एन, ठीक है, ऐसे आप याद रखिए। Control plus O open a file in most programs, यानी कि हमें आ, किसी भी फाइल को अगर ओपन करना है तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस ओ टैब दबाएंगे। उसके बाद हमारे पास ओपन टैब खुल जाएगा। उसके बाद हमें जो भी फाइल को ओपन करना है उसे हमें बस वहाँ पे डालना है नाम उसका और हमारी फाइल वो ओपन हो जाएगी, ठीक है। तो control plus A, control plus O use होता है ओपन करने के लिए फाइल को। कंट्रोल प्लस पी, इसका मतलब तो सबको ही पता होगा, प्रिंट करने के लिए हमारा कंट्रोल प्लस पी यूज़ होता है। Control plus R, control plus R use होता है किसी भी पेज को रीलोड करने के लिए। अगर आप ब्राउज़र में हैं और कंट्रोल प्लस आर दबाते हैं तो वो पेज जो हो जाएगा वो रीलोड हो जाएगा। और अगर आप किसी वर्ड प्रोसेसर में हैं, जैसे कि नोटपैड में अगर आप अगर आप एम एस वर्ड में हैं और आपने कंट्रोल प्लस आर दबाया तो फिर जो आपका टेक्स्ट है वो राइट में अलाइन हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल प्लस एस, या अगर हमें कोई भी डॉक्यूमेंट को सेव करना है तो हम कंट्रोल प्लस एस पे क्लिक करेंगे और फिर हम सेव कर सकते हैं उस डॉक्यूमेंट को। It is very. अब आता है कंट्रोल प्लस टी। हमें किसी भी टैब, न्यू टैब अगर हमें खोलना है किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र में तो हम कंट्रोल प्लस टी दबाएंगे। और अगर हमें किसी वर्ड प्रोसेसर में टैब्स को एडजस्ट करना है तो फिर हम कंट्रोल प्लस टी दबाते हैं, ठीक है।
Control plus U, control plus U होता है किसी भी हमने सिलेक्ट टेक्स्ट किया है उसे अगर हमें अंडरलाइन करना है तो फिर हम कंट्रोल प्लस यू दबाते हैं। बहुत सिंपल है, अंडरलाइन भी यू से स्टार्ट होता है तो इससे आपको याद रखना है कि यू दबाने से कंट्रोल प्लस के साथ हमारा जो सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो अंडरलाइन। कंट्रोल प्लस वी, किसी भी टेक्स्ट को या ऑब्जेक्ट को जो कॉपी किया हुआ है हमने उसे पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी दबाते हैं। तो जो हमने कंट्रोल प्लस सी में कॉपी किया था ना उसे हम यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं कंट्रोल प्लस वी दबा। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू को close open tab in a browser और close a document in Word. हमें किसी भी चीज़ को क्लोज़ करना है, अगर हम ब्राउज़र में हैं तो किसी टैब को क्लोज़ करना है तो हम कंट्रोल प्लस डब्ल्यू दबाएंगे, और अगर हम वर्ड, वर्ड में हैं, एम एस वर्ड में, और फिर हमें किसी डॉक्यूमेंट को क्लोज़ करना है तो हम कंट्रोल प्लस डब्ल्यू दबाएंगे। कंट्रोल प्लस एक्स, हमें कोई भी टेक्स्ट को हमने जो सिलेक्ट किया हुआ है उसे अगर हमें कट करना है, कट का क्या मतलब होता है, वो कट वहाँ से तो हो जाएगा, साथ ही साथ वो कॉपी भी हो जाएगा। तो हमें कट करना है किसी भी ऑब्जेक्ट को या टेक्स्ट को तो हम कंट्रोल प्लस एक्स दबाएंगे। नहीं, ये वाले जो की होते हैं वो जो हमने अंडू एक्शन किया उसे रीडू करने के लिए काम आते हैं। Plus Z is equal to undo. ठीक है, तो ये थे हमारे A to Z shortcut keys. I hope you like the video. If you did then don't forget to give a thumbs up and subscribe to smart learning for such videos, क्योंकि मैं ऐसे अमेजिंग वीडियोस लाती रहती हूँ। और कमेंट में लिखना मत भूलना कि आपको ऐसे computer के वीडियोस और चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ और मुझे आप सबके कमेंट्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। चलिए मैं मिलती हूँ मैं आपसे मेरे अगले computer के या मैथ्स के या इंग्लिश के वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.